महराश्ट के मुख्य मंद्री एकनाश शंदे और उनके गुट के 16 विधायकों की अयोग्यता पर अब से कुछी देर के बाद विधान सबाद थेश राहूल नारवेकर अपना फैसला सुनाएंगे बड़े खबर ये है बस कुछी पलों के बाद शंदे गुट पर शाम साड़े चार बजे फैसला आ जाएगा पहले ये फैसला शाम चार बजे आना था लेकिन आप खबर आ रही है कि स्पीकर राहूल नारवेकर विधायकों की अयोग्यता पर अपना फैसला शाम साड़े चार बजे यानिकी आधे घंटे के बाद सुनाने बाले है अगर शंदे गुट के सोला विधायक अयोग्य करार दिये गए तो उन्हें मुख्य मंतरी एकना शंदे को पत से इस्तीफा देना पड़ सकता है ये बड़े श्ती बन जाएगे महराष्ट की सियासत में फैसले से पहले सीम एकना शंदे ने कहा है कि बहुमत हमारे साथ है हमेश शिवसेना है चुनाबायोग ने हमेश शिवसेना पार्टी और चुनाचन दिया है शंदे ने ये भी कहा कि अब स्पीकर भी मेरिट के आधार पर हमारे हक में फैसला सुनाएंगे तो एकनाच शंदे यहाँ पर भरे हुए भावों से नजर आते हैं अपना आत्म विश्वा जाहिर करते हैं ये कहते हैं कि फैसला तो हमारे हक में ही आएगा क्या कुछ तहा गया है मुख्यमंत्र शंदे की ओर से सुनते हैं अब आयोग ने हमें वरिंगल पार्टी शिवसेना पार्टी करके रेकनाइज किया है दनशवान जो सिंबॉल वो हमें रेकनाइज किया है वो दिया हुआ है और इसलिए मैं चाहता हूँ स्पिकर महोदाई जी भी मेरिट पर हमारे को निकाल देंगे जो रिजल्ट होगा वो मेरिट पर होना चाहिए और मेरिट पर हम लोग शिवसेना है हम लोग सिंबॉल धनुशमान है और हमारे जो शपत वीदी हुआ था कुछ लोग हमाई घटना भाय कहते हैं मुख्यमंत्री बदलेगा लेकिन ये सरकार हमारे मजबुति से काम कर रही है इसलिए उनके पैरो तले जमेट किसक गई है उनको बैचेन हो गए है और अभ़ो उनको सामने दिक ळाय है उनके हार इसलिए ये गलत सलत आरूप लगाते हैं जब उनके फेवर में कोई निरने होता है तो अच्छा बुलते हैं मुख्यमंतरी महराश के एकनाश चंदे को आप सुन रहते हैं उनके ओर से कहा गया है मेरिट के आधार पर फैस्ता होगा दूसरे गुट के पैरो तले जमीन खसक चुकी है असलिव शिफसेना कौन शंदे गुट या फर उधब गुट ये फैसला तो चुनावायोग पहले ले चुका है लेकिन इस फैसले से पहले स्पीकर और मुख्यमंतरी के बीच वी मुलाखात को लेकर उधब गुट ने निशाना साधा उधब ठाकरे ने कहा कि स्पीकर का फै मुख्यमंतरी था कभी स्पीकर उटकर मुख्यमंतरी के आ नहीं जाते हैं वो मुख्यमंतरी जी को बुला लेता है लेकिन अब ये दोनों जो है सिर्फ मुख्यमंतर और स्पीकर नहीं है स्पीकर जो है वो ट्राइबूनल है और मुख्यमंतरी ता आरोपी है तो क्या एक ज देश में प्रेजातंत्रा रहने वाला या नहीं है यह दोनों मोजकर प्रेजातंत्रा की हरक्ट्रवें कोशिश कर रहे, और तो भी निकाले जाता वै बएए अगर बेस्टेख जो अगये चुनाओ शेतर में जो कोश्टल हाईवे का काम शुरू है, मरीन ड्राइव में काम शुरू है, कुछ उनके चुनाओ शेतर के विशेते, मैं मुक्य मंत्री हूँ और वो स्पिकर भी है और MLA भी है, तो इसलिए वो ओफिशेल बैटर थी, इसमें अगर कुछ मैच फिक्सिंग करनी तो वो क्यों सामने से आते हैं? आसपास का महल कैसा है? तो उसमें ट्रांसपरेंसी होने चाहिए, आगे जाकर फिर कोई गूट ये आरोप ना लगाए कि छुपते छुपाते हुए ये निरने दिया गया है, इसमें कोई ट्रांसपरेंसी नहीं थी, इसलिए सारे देश की इस फैसले पर नजर है और इस फैसले को लाइफ टेलिका पो का दौर अभी भी कायम है, कुछ चंद मिनिट बाकी है, फैसला आने में एक एतियासिक फैसला है, सिर्फ महराष्ट की ही नहीं, देश की राजनीती पर असर डालने वाला ये फैसला होने वाला है, क्योंकि 10th schedule को लेकर इस पर सुनवाई हुई थी और जिस पर निरने आ आना बाकी है, क्या किस गुट के विधायक डिस्क्वालिफाई होंगे, किस गुट के विधायक नहीं डिस्क्वालिफाई होंगे, ये तै होना है, और इसको लेकर आज कुछी मिन्टों में, साड़े-4 बजे, इसका वर्डिक जो है, वो खुद विधानसभा के अद्धेक् बताया जा रहा है सूत्रों के हवाले से कि पहले ऑपरेटिव पार्ट जो है वो रीड आउट होगा क्योंकि 34 पेटिशन थे जिसके छे पैरग्राफ यानि छे पार्ट में यह फैसला जो है यह सुनाया जाए अब मातोशी का महौल क्या है जिस तरीके से आपको मातोशी का महौल बताए कि सुबह से ही जो है बैठका का दौर चल रहा है जो बड़े-बड़े नेता अब इस वक्क उद्धव ठाकरे कैम से जुड़े हुए है वो लगातार मातोशी पर मौजूद थे लेकिर इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता मौझूद थे तमाम जो बड़े-बड़े नेता थे चाहे हो रविंद्र वायकर हो संजै राउत हो विनायक राउत हो तो ये सभी के सभी नेता उद्धव ठाकरे के साथ लगातार मीटिंग कर रहे थे तीन घंटे तक लगातार ये मीटिंग चल रही है और कही ना कही जिस तरीके से नहीं हां से जो बаяन बाजी आ रहे है चिता उनके तरफ से हमें ये समझ में आ रहेंगी वह उनको लगता है कि वह ये लड़ाय हार चुके है ये जो डिशिजन आद साड़े 4 बज़े आने वाला देखे जो पहले शार दे आने वाला ता को अप साड़े उद्दाव ठाकरे भी आज जो है अपना एक पक्ष रख सकते हैं और साथ ही जो सोर्सेस हमें बता रहे है कि जैसे ही ये फैसला आता है तो उद्दाव ठाकरे ग्रूप तुरंट सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच करेगा क्योंकि उनका ये कहना है कि Supreme Court ने साफ कहा है कि Majority को नहीं देखना है Constitution को देखना है दूसरी तरफ एकना चिंदे ग्रूप का ये कहना है कि Majority को देखिये क्योंकि 67% Assembly का और National Level पे 75% का जो पूरा पक्ष है वो हमारे पास है तो अब ये इंटरेस्टिंग देखने वाले बात होगी कि जो Speaker जब फैसला लेते है तो क्या वो Constitution के तूर फैसला लेते है या Majority के तूर फैसला लेते है बस यही दो अंतर है जहांपर आज हमें फैसला देखने को मिलेगा स्रयोगी हमें ये भी बता रहे हैं कि शायद वो किसी को Disqualify ना करे और सिधा Supreme Court पर छोड़ दे कि वो एक फैसला ले ले वो अपने तरफ से पूरी दलिल रख रखते तो काफी असमंजस है Uncertainty है उद्धा उठाकरे ग्रूप पूरी तरीके से तैयार है उनका कहना है कि पहले वो इस पूरे Disqualification के Judgment को सुनेगे अगर उनके Favor में नहीं आता है तो वो सीधे Supreme Court को अप्रोच करेगी लेकिन मातोशिक की योगर जो बात करें तो इस वक मातोशिक के अंदर सिर्फ उद्धा उठाकरे है या फिर शिंदे गुट अपने काम्याबी का यहाँ पर ढोल बजाता हुआ दिखाए देगा पहले से ही आत्मिश्वास लबरिज यहाँ पर एकनाशिंदे मुख्यमन की नजर आ रहे है साहिल जोशी मेरे सायोगी इस वक्त हमारे साथ जुट चुके है साहिल यह जो बात बार-बार कही जा रही है जिसका जक्रुट सौरभ वक्तानिया ने भी किया है कि हो सकता है दोनों ही पार्टी के लोगों के सती एक जैसी ही रहे यानि कि किसी को भी अयोगी करार नहीं दिया जाए इसके मतलब माईने क्या समझे जाए और चार बजे का जो फैसला उसको आधे घंटे आगे बढ़ा दिया गया इसके पीछे की बज़ा क्या बताई गई है हुदि किस देश में किसी सदन के स्पीकर को सिरफ यह नहीं तैग करना है कि डिसक्वालीफाई को नहीं हो गया है पार्टी विरोधी एक्टिवीटी के वज़े से चाय पार्टी tahe करना है प्राइमेफसी कौनसी पार्टी जून 2022 में थी शिवसेना उद्धव ठाकरे की थी या एकना छिंदे की ये भी उनको तैय करना है और ये सुप्रिम कूट के आदेश के मुताबिक तैय करना है अब चर्चा ये है कि हो सकता है कि राहूल नार्वेकर ये कहे क्योंकि राहूल न से अधिकार दिये गए जो पार्टी के भीतर जो डेमोकरसी है उसके खिलाफ थे और पार्टी के भीतर डेमोकरसी ये किसी भी एलेक्शन कमिशन ने जो पैरामिटर्स रखे हुए किसी भी पार्टी को माननेता देने के लिए उसमें एक एहम हिस्सा है तो जिसके चलते एले एलेक्शन कमिशन को उनप्मिशन को किया था वो पार्टी EM ए रेकॉर्ड पर नहीं लिया नहीं लिया है जिसके वज़े से पार्टी की ऑरिजिनल एंई सो निया नवे की यही seleksine कमिशन के दफ्तर में असली Constitution के तौर पर हम बानन रहे है तो जब राहूल नार्वेकर ने, election commission ने शिवसेना की constitution मांगी, क्योंकि घटना पिटने, जो constitutional bench था, Supreme Court का, उन्होंने अपने फैसले में कहा था, कि राहूल नार्वेकर पार्टी का समविधान, पार्टी का political structure, इसके आधार पे ये तैय करें कि असली पार्टी कौन थी, जून 2022 में, तो जिसके चलते ये समविधान मंगवाए गया, election commission ने 1999 का समविधान राहूल नार्वेकर के हाथ में सोपा है, अब अगर राहूल नार्वेकर कहें कि जून 2022 में पार्टी के 1999 के constitution के तहट किसी के भी हाथ में पार्टी नहीं थी, तो पार्टी का structure तैय करना बहुत पार्टी का उस वक्त कौन विध था, वो तैय करना मुश्किल है, जिसके वज़े से कोई भी disqualify नहीं हुआ, ये एक बात बानी जा रही है चित्रा, लेकिन Supreme Court के फैसले में ये बात साफ शब्दों में कही गई है, कि अगर दो गुट सामने आते हैं, तो उसमें से एक गु या तो फैसला शिंदे के पक्ष में जाएगा, या तो किसी के भी खिलाफ ये फैसला नहीं जाएगा, किसी भी सूरत में उद्धर ठाकरे गुट ने Supreme Court जाने की पूरी तैयारी इस वक्त करके रखिये हुई है, चित्रा Supreme Court उद्धर ठाकरे गुट जाएगा, इसकी पूरी तैयारी कर लिए गई है, आज सुबह से बयान बाजियों का दौर भी जारी है, साहिल जैसा की जानकारी दे रहे हैं, साहिल में फ़रान आपकी पास आउंगी, लेकिन मुझे लगता है वो टाइम लाइन, अपने दर्शक के साथ 15 शिवसिना वधायक सूरत पहुंचे थे, बगावत पर कानूनी लडाई पूरी बता रहे हैं, 23 जून को 16 बागी वधायकों को अयोग्यता का नोटिस पक्रा दिया गया था, बागी वधायक सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे 25 जून 2022 की ये तारीक थी, और उसके बा आपको बता दे, सुप्रीम कोर्ट ने बागी वधायकों को 26 जून को रहा दे दी थी, यानि कि शंदे के साथ जो 15 और लोग थे उनको रहात मिल गई, नए स्पीकर ने शंदे गुट को मान्यता दी, 3 जुलाई 2022 को के सुप्रीम कोर्ट की समिधान पीट को 23 अगर 2022 को ट्रा थागरे नर्देश 11 माई को दिया गया और अब आज वो तारीख, आज वो दिन आ चुकिए है जब स्पीकर थोड़ी देर के बाद फैसा सुनाएंगे, क्या अयोग गिता पर फैसा उनकी ओर से लिया जाता है, क्या उद्धफ थागरे को मिलेगी रहात, क्या फिर्शंदे गुट की यहाँ पर जीत हो जाई, यह दोनों तरब से अपने अपने दावे किये जा रहे हैं